आपके लिए लाई हूँ vrat ka dhokla, जिसे बनाना बहुत ही आसान है और बाज़ार से भी ज़्यादा स्वादिष्ट ढोकला घर पर तैयार कर सकते हैं। तो आइए इसे बनाना शुरू करते हैं। vrat ka dhokla बनाने के लिए मैंने ये अढ़ाई सौ ग्राम साबूदाने को भिगो दिया है। ये देखिए, ये अच्छी तरह से फूल गया है और ये 500 ग्राम समा के चावल, जो व्रत के चावल कहे जाते हैं, इन दोनों को मैंने रात से ही भिगो दिया था। अब इन दोनों को हम जार में डालकर पीस लेंगे। ये देखिए, इस तरह से मैंने बैटर तैयार कर लिया है। थोड़ा सा पानी डालकर मैंने बैटर को तैयार किया है। बैटर को हमें गाढ़ा ही रखना है, ज़्यादा पतला नहीं करना है। ये देखिए, दोनों चीज़ों को मैंने अच्छी तरह से पीस कर इस तरह से बड़े बर्तन में निकाल लिया है। दोनों चीज़ों को अच्छी तरह मिला दिया है और ये दो चम्मच मैंने हरी मिर्च क्रश कर ली थी, वो डाल देते हैं। दो चम्मच नमक डाल देते हैं। इसे भी अच्छी तरह से मिला देंगे। बैटर को मैंने अच्छी तरह से मिला दिया है ताकि इसमें लम्स ना रहें। और मैंने स्टीम होने के लिए इस बर्तन में ऑयल लगा दिया है। इसमें हम ढोकले को डाल के इसे हम स्टीम होने के लिए रख देंगे 20 से 25 मिनट। इसमें मैंने ऑयल लगा दिया है और ये मैंने बैटर में इनो फ्रूट सॉल्ट डाल दिया है और इसमें दो चम्मच पानी डाल के इसे एक्टिव कर देंगे। ये देखिए, इस तरह से ये एक्टिव हो गया है और इसे अच्छी तरह से मिलाकर बैटर को जल्दी से जल्दी मोल्ड में डालकर उसे स्टीम होने के लिए रख देंगे। ये मैंने अच्छी तरह से मिला दिया है इसे। अब इसे हम मोल्ड में डाल देंगे और इसे हम स्टीम होने के लिए रख देंगे। ऊपर से मैंने इस तरह से काली मिर्च का पाउडर स्प्रेड कर दिया है। पानी मैंने पहले से ही गर्म होने के लिए रख दिया था और इसे हम संभाल कर अंदर रख देंगे और ऊपर से इसे इस तरह से कवर कर देंगे। 20 से 25 मिनट हो गया है। अब इसे हम चेक कर लेते हैं। ये देखिए, नाइफ़ एकदम साफ़ निकली है। हमारा ढोकला बनकर तैयार हो गया है। गैस को मैंने ऑफ़ कर दिया है और ढोकले को मैं 15 से 20 मिनट बाद कट करूँगी। देखिए, 15 से 20 मिनट हो गए हैं। ये देखिए, इस तरह से मैंने इसे कट कर लिया है। आप अपने मनपसंद शेप इसे कट कर सकते हैं। मैंने इसे स्क्वायर शेप दिया है। ये देखिए, इस तरह से मैंने स्क्वायर शेप में इसे काट दिया है।
अब हम ढोकले में तड़का लगाने की प्रोसेस पे चलते हैं। इसके लिए मैंने पैन में दो चम्मच ऑयल लिया है, दो चम्मच जीरा डाल दिया है और सात से आठ नग कड़ी पत्ता डाल दिया है और ये मैंने सात से आठ हरी मिर्च को पतला पतला कट करके डाल दिया है। ये देखिए वघार इस तरह से मैंने ढोकले पर स्प्रेड कर दिया है। ये देखिए हमारा ढोकला बनकर तैयार हो गया है। अब हम सर्व करने की प्रोसेस पे चलते हैं। ये देखिए मैंने हर जगह अच्छी तरह से इसे स्प्रेड कर दिया है और ढोकला आप देख सकते हैं कितना कलरफुल बना है और ये बहुत ही स्मूथ बना है और ये खाने में बहुत ही डिलीशियस है। ये देखिए कितना स्पॉन्जी है। तो देखिए इस तरह से मैंने इसे सर्व कर दिया है। इसे मैंने हरी मिर्च, हरी धनिया और हरी चटनी के साथ सर्व किया है।
तो फ्रेंड्स, इस तरह से आप vrat ka dhokla घर पर बनाइए, खाइए और अपने अनुभव मेरे साथ शेयर करिए और मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.